हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं annapurna and welcome to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ एक और हेल्दी एंड टेस्टी recipe जो खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है, बनाना बहुत ज़्यादा आसान है। साथ ही इसे खाने से हमें कई ज़्यादा हेल्थ बेनिफिट्स होंगे, हमारे पेट को और शरीर को ठंडक देगा, हमें वज़न कम करने में भी मदद करेगा, गर्मी से राहत देगा। तो ये है cucumber खीरे की चटनी। गर्मियों में खीरे का सेवन एक हेल्दी ईटिंग का अच्छा तरीका है। तो इसके साथ ही मैं आपके साथ एक टिप शेयर करना चाहती हूँ। जनरली जो खीरा है कड़वा होता है, तो हमें इस तरीके से उसका किनारा काट के ऐसे अगर हम लोग रब करते हैं देन यूज़ करते हैं तो जो खीरे का कड़वापन है वो निकल जाता है। तो उसके बाद इसे हम वॉश करके यूज़ कर सकते हैं। तो ये है खीरा, इसे हम बनाएंगे चटनी। तो खीरे के अलावा हमें कुछ और चीज़ों की ज़रूरत है, जैसे कि लहसुन, हरी मिर्च, टमाटर, हरा धनिया। और ये है उड़द दाल, चना दाल और मूंगफली एक एक टेबल स्पून है, हाफ टी स्पून हल्दी है, एक टीस्पून जीरा है और कुछ करी पत्ते हैं और तेल है। इसके अलावा हमें कुछ और चीज़ों की ज़रूरत है जो आगे मैं आपको बताऊंगी। तो सबसे पहले मैं खीरे का छिलका उतार कर इसके छोटे-छोटे टुकड़े कर लूँगी। इस तरीके से मैंने खीरे के टुकड़े कर लिए हैं। अभी मैंने रखा है एक पैन। पैन रखकर इसमें अराउंड मैं दो टेबलस्पून जितना ऑयल डाल रही हूँ। डालकर इसमें मैं डाल रही हूँ एक टेबलस्पून चना दाल, एक टेबलस्पून उड़द दाल। डालकर इसे मैं हल्का भून ले रही हूँ। उसके बाद इसमें मैं डाल रही हूँ एक टेबलस्पून मूंगफली। ये चटनी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है, हेल्दी है, स्पेशली गर्मी में ये बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद भी है। तो अभी मैंने इसे भून लिया। उसके बाद इसमें मैं अराउंड एक मुट्ठी हरी मिर्च डाल रही हूँ। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमें हरी मिर्च को अच्छे से भुनना ज़रूरी है, अदरवाइज़ चटनी उतना टेस्टी नहीं रहेगा। अब मैं इसमें डाल रही हूँ ढाई सौ ग्राम टमाटर। यहाँ पे टमाटर को हमें एकदम बारीक चॉप करने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि टमाटर बहुत जल्दी पक जाता है। जनरली गर्मी में या ऐसे भी हम लोग खीरे को सलाद या रायते में डालकर खाते हैं, पर इस तरीके से अगर हम चटनी बनाएंगे तो ये बच्चे ही नहीं बड़ों को भी बहुत अच्छा लगेगा। तो अब मैं इसमें डाल रही हूँ हाफ टी स्पून हल्दी। हल्दी डालकर इसे हम थोड़ा सा और मिक्स कर लेते हैं। ये चटनी चावल, रोटी, डोसा, इडली किसी के भी साथ खाओ, सभी के साथ इसका कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा लगता है। स्पेशली इसे बच्चे बहुत ही ज़्यादा चाव के साथ खाएंगे। तो अब मैं इसे ढक कर टमाटर थोड़े नरम होते तक पका लूँगी। अब यहाँ पे टमाटर थोड़े से सॉफ्ट हो गए हैं, उसे मैं एक बार अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। मिक्स करने के बाद अब मैं इसमें डाल रही हूँ लहसुन। लहसुन को मैंने इसी तरीके से ओपन करके वॉश करके डाल दिया, मैंने कद्दूकस नहीं किया। उसके बाद एक टीस्पून मैंने इसमें जीरा और एक कटोरी हरा धनिया डाला है। इस तरीके से ऊपर से लहसुन और जीरा डालने से इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है।
तो अच्छे से मिक्स करने के बाद अब मैं इसमें डाल रही हूँ एक टीस्पून नमक। नमक डालकर इसे एक बार और अच्छे से मिक्स करके अब हम तब तक पकाएंगे जब तक टमाटर अच्छे से पक नहीं जाता है। ये चटनी आप बनाकर फ्रिज में रखकर दो तीन दिन तक भी यूज़ कर सकते हैं, बट इसे आप एक बार इस गर्मी में ज़रूर ट्राई करना। ये एक ट्रेडिशनल साउथ इंडियन recipe है, मुझे अच्छी लगती है, इसलिए मैंने सोचा क्यों ना अपने फ्रेंड्स के साथ मैं ये recipe शेयर करूँ। अब ये टमाटर अच्छे से पक गए हैं, इसे मैं एक बार और अच्छे से चेक कर रही हूँ। टमाटर पूरी तरीके से पक गया है। अब मैं गैस का फ्लेम ऑफ करके इसे अच्छे से ठंडा होने रख दूँगी। जब ये पूरी तरीके से ठंडा हो जाएगा उसके बाद ही हमें इसे ग्राइंड करना है। अब मैं गैस का फ्लेम ऑफ करके इसे ठंडा कर रही हूँ। अब ये अच्छे से ठंडा हो गया। अब मैं इसे डाल रही हूँ एक मिक्सी के जार में डालकर इसे हम अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। अगर आपको ज़रूरत लगे तो ग्राइंड करते समय आप इसमें एक दो टेबलस्पून जितना पानी भी यूज़ कर सकते हैं। तो अब मैंने हमारा टमाटर और हरी मिर्च जिनको हमने पका लिया था उसे अच्छे से ग्राइंड कर लिया है। आप देख सकते हैं ये बहुत ज़्यादा चिकना भी नहीं है, हल्का दरदरा है। और ग्राइंड करते समय मैंने अराउंड तीन टेबलस्पून जितने पानी का भी यूज़ किया है। अब मैं इसे रख रही हूँ साइड में। अब हम लगाएंगे तड़का। उसके लिए मैंने रखा है एक पैन और दो बड़े टेबलस्पून जितना मैंने ऑयल यूज़ किया है। उसके बाद इसमें मैं डाल रही हूँ एक टीस्पून चना दाल, उड़द दाल। ये तड़के वाली चीज़ें हैं। उसके बाद है सरसों हाफ टी स्पून, कुछ लहसुन की कलियाँ हैं, हाफ टी स्पून जीरा है, दो तीन सूखी लाल मिर्च है, कुछ करिया पत्ती है और वन फोर टी स्पून जितना हींग है। डालकर सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करना है। तड़के वाली चीज़ें आप अपने अकॉर्डिंग कुछ ऐड भी कर सकते हैं, चेंज भी कर सकते हैं। तो अब सारी चीज़ें भुन गई है। उसके बाद इसमें मैं डाल रही हूँ Cucumber के टुकड़े। यहाँ पे आप Cucumber को खिस कर भी डाल सकते हैं, बट खिस के डालने से वो बहुत ज़्यादा पानी छोड़ता है और टेस्ट उतना अच्छा नहीं लगेगा। तो टुकड़े डालो तो ज़्यादा बेस्ट है, वो मुंह में आते हैं तो थोड़ा क्रंचीपन बहुत अच्छा लगता है। तो यहाँ पे Cucumber को हमें दो तीन मिनट तक भुनना है ताकि इसका जो कच्चापन है वो निकल जाए। उसके बाद ये टमाटर और हरी मिर्च जिसे हमने ग्राइंड कर लिया था उसका पेस्ट हम डालते हैं। डालकर मिक्सी के जार में थोड़ा सा लगा हुआ है तो मैं अराउंड वन फोर्थ कप जितना पानी डालकर वो पानी भी मैं इसी में डाल रही हूँ। डालकर अब सारी चीज़ों को एक बार अच्छे से मिक्स करना है। मिक्स करने के बाद तुरंत हमें गैस का फ्लेम ऑफ करना है। यहाँ पे हमें चटनी को पकाना नहीं है। अगर चटनी को हम पकाएंगे तो उसका टेस्ट उतना अच्छा नहीं लगेगा। बस सारी चीज़ों को मिक्स करने के बाद एक बार यहाँ पे आप नमक चेक कर लेना। अगर आपको ऐसा लगता है नमक कम है तो आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग थोड़ा सा और नमक डालकर अच्छे से मिक्स कर लेना। बस ये चटनी बनके रेडी है। उसके बाद इसमें मैं डाल रही हूँ बारीक कटा हरा धनिया। अब आप इस चटनी को जिसके साथ चाहे उसके साथ सर्व कर सकते हैं। मीन्स रोटी, चावल, डोसा, इडली सभी के साथ इसका कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा लगता है। अब चटनी बनके रेडी है, इसे मैं निकाल रही हूँ सर्विंग बाउल में। आप एक बार इसे ज़रूर बनाइए और अगर आपको ये recipe अच्छी लगेगी, डेफिनेटली अच्छी लगेगी, तो ही चैनल को लाइक, share और subscribe भी करें। साथ ही अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव्स के साथ भी share करें। Thank you.